Everyone, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ suji se banane wala बिल्कुल सिंपल सा और इजी सा नाश्ता जो मिनटों में बन के रेडी हो जाएगा। तो video स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, यदि आप मेरे चैनल पे नए आए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe Kare और बेल बटन को पुश करना ना भूलें ताकि आपको नेक्स्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। ले रही हूँ वन कप पानी और हाफ कप पानी, टोटल मिला के हमें डेढ़ कप पानी यूज़ करना है। अब इसमें ऐड करना है half tablespoon black pepper powder और हाफ टेबल स्पून नमक और हाफ इंच के करीब जिंजर, जिसे आप अच्छी तरीके से ग्रेट कर लीजिए। और सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स करते हुए पानी के अंदर एक अच्छा सा उबाल आने दीजिए। एक उबाल आने के बाद में अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ वन कप sooji. इसके लिए मैंने यूज़ की है बारीक sooji. यदि आपके घर पे बारीक sooji अवेलेबल नहीं हो तो आप मिक्सर में पीस के उसका यूज़ कर सकते हैं। इस समय गैस को कर दीजिए बिल्कुल बंद और धीरे-धीरे sooji को डालते हुए आप हिलाते जाइए कंटिन्यूसली ताकि कोई लम्स ना पड़े। आप देख सकते हैं sooji सारा पानी एब्जॉर्ब कर चुकी है और किस तरीके से एक डो के फॉर्म में रेडी हुई है। अब मैं इसे फाइव मिनट्स के लिए ढक के रख रही हूँ। फाइव मिनट्स बाद मैं इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। ये मैंने एक बाउल में इसे ट्रांसफ़र कर लिया। इस समय ये ज़्यादा गर्म ना है और ना ही ज़्यादा ठंडा है। हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। हाथों पे प्रॉपर ऑयल का यूज़ करते हुए हमें इसे आटे जैसा गूंथना है। टू टू थ्री मिनट्स में अच्छी तरीके से इसे गूंथूंगी ताकि ये एक समान सा हो जाए और प्रॉपर सा, यदि हम इसकी बॉल बनाते हैं तो उसमें कोई क्रैक्स वगैरह नहीं आए। आप इस चीज़ का ध्यान रखें। इस समय ये थोड़ा सा हल्का सा गर्म रहना चाहिए। अब मैं इसकी एक बॉल बना के आपको बता रही हूँ। थोड़ा सा मैंने हाथ में लिया और मैं इसकी बॉल बना रही हूँ। आप देख सकते हैं बॉल कितनी सुंदर बन के रेडी हुई है। सेकंड बॉल फिर बना रही हूँ। आप देख सकते हैं कितनी प्यारी सी बॉल लग रही है। अब इसी तरीके से हमें सारी बॉल्स को बना के रेडी करना है। मेरी सारी बॉल्स बन के रेडी हो चुकी हैं। अब मैं इसे स्टीम करूंगी। स्टीम के लिए लिया है मैंने एक छलनी, नीचे मैंने एक तपेली रखी हुई है और छलनी पे प्रॉपर तेल लगाते हुए सारी बॉल्स को इसके अंदर प्लेस कर देंगे हम। सारी बॉल्स को हम अच्छी तरीके से इसके अंदर जमा देंगे। ये सभी हमने अच्छी तरीके से रख दी। टेन मिनट्स के लिए मैं इसे स्टीम होने दूंगी और टेन मिनट्स बाद आप देख सकते हैं बॉल्स कितनी अच्छी बन के रेडी हुई हैं। सभी बॉल कितनी अच्छी सॉफ्ट और फ्लफी सी दिख रही हैं। अब मैं ले रही हूँ एक पेन और पेन में मैंने डाला है टू टेबल स्पून के करीब ऑयल। ऑयल को अच्छा गर्म होने दें। गर्म होने के बाद में वन टेबल स्पून सरसों और हाफ टेबल स्पून जीरा यूज़ किया है। कुछ कड़ी पत्ता डालेंगे और वन टेबल स्पून के करीब तिल। इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम गैस की फ्लेम रखेंगे बिल्कुल लो। 10 टू 15 सेकंड मिक्स करने के बाद में अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हाफ टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और one four table spoon turmeric powder. इसमें मैं अब वन पैकेट के करीब मैगी मसाला ले रही हूँ। आप चाहें तो कोई भी मसाला यूज़ कर सकते हैं इस समय, जिसका भी टेस्ट आपको पसंद हो, चाहे पाव भाजी मसाला हो, सांभर मसाला हो, सभी मसाला, कोई सा भी मसाला ले सकते हैं। सारी मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स करते हुए इसमें टू टेबल स्पून मैंने पानी यूज़ किया ताकि अच्छी तरीके से हमारा मसाला इस समय सीख जाए और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। और अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं हमारी बॉल्स, जो आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी सॉफ्ट सी बन के रेडी हो चुकी है। अब हम सारी बॉल्स को इसके अंदर मिक्स कर लेंगे। सभी बॉल्स और मसालों को आपको अच्छी तरीके से मिक्स करना है। अच्छी तरीके से आप हिलाइए और वन टू टू मिनट्स बाद हिलाने के बाद में आप खुद देखेंगे कि सारा मसाला बॉल्स पे अच्छी तरीके से लबालब लिपट लिपट चुका है और हमारी बॉल्स बनके हो गई है रेडी। टू मिनट्स के लिए यहाँ पे मैंने इसे ढक के रखा था और ढकने के बाद में ये मेरी बॉल्स बनके हो गई बिल्कुल रेडी। अब मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ वन टेबल स्पून कोकोनट पाउडर और थोड़ा सा चॉप्ड हरा धनिया। इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। आप ज़रूर ये रेसिपी ट्राई करें और ट्राई करके मुझे कमेंट करके बताएँ आपको ये रेसिपी कैसी लगी। आप देख सकते हैं बॉल्स कितनी सॉफ्ट और कितनी लुक वाइज यमी लग रही हैं। और यदि आपको मेरी ये video पसंद आई है तो video को लाइक करना और शेयर करना ना भूलना। Thank you.